गाइज पठान और टाइगर 3 अब यह दोनों ऐसे फिल्म है ना जिसका हाइप जिसका बज किसी से छिपा नहीं है मतलब आप देख सकते हूं किस फिल्म की इतनी जादा हाइप है हर जगह इसकी अनॉंस्मेंट की बात होते रहती है इसकी टीजर ट्रेलर के बारे में बात होत इतना जादा इन दोनों फिल्मों ने परिशान करें करके रखा है कि मतलब जब भी सोचने के लिए बैठता हो ना कसम से बता रहो यह जो मेरा हाल है आपका भी हो गा दिमाग फटके फ्लावर हो जाता है ऐसा हाल हो जाए इन दोनों के रिलीज-डेट के बारे में जब भी स बज combine कर दो और यह दोनों फिल्में जहां इनकी कोई announcement भी नहीं हुए official मैं तब official हुई ही नहीं है यह दोनों फिल्में की बन भी रही है फिर भी देख लो यार की hype और बज इन दोनों फिल्मों का किस level पर यह होता है सार्डम जो शारुक खान और सल्मान भाई का है बट 2022 का 2023 के first half का क्योंकि उससे जादा तो Tiger 3 जाएगी नहीं तो पठान और Tiger 3 combined जो है यह वीडियो थोड़ी से लंबी होगी क्योंकि काफी detail में मैंने मैं बात करने वाला हूं इसमें पठान से related तो Tiger 3 से related तो दोनों की release date से related तो वीडियो last तक देखना बहुत मज़ा आएगा क् जुक्ति की की कब हो सकती और नहीं हो सकती क्या क्या कौन सी-कौन सी dates है जिसफे पठान रिलीज हो सकती जो की आते understood टो फिल्मों कि मज़ा जाए जब फिल्म मज़ा आएगा तो चलो गई सबसे पहले हम बात करते हैं पठान पे क्योंकि देखो अब जो है न अब जैस फीड में बात कर करूंगा बहुत लुटान वीडीयी सीधे बात करना सबसे पहले जरूरी ये उसकी ग्रिप्रोंल स्क्रेम्द अब आ Гर 3 यह सब हमें पता है तो पठान के उपर अगर बात करें तो एक तो अभी शूटिंग खतम नहीं हुई है स्पेन में उसकी शूटिंग होनी बाकी है जो कि शायद से मिड मार्च में शुरू होने वाली है तो खेर जो भी है तो देखो यह दोनों ऐसी फिल्म है जिनको फेस्टेवल रिलीज होना बहुत ही जादा जरूरी है वो box office पे impact create करने के लिए non holiday भी नहीं चलेगा मेरे हिसाब से क्योंकि festival release ही होनी चाहिए एक तो इतनी जादा budget है इस फिल्म की एक तो इतनी जादा hype create कर चुकी है festival release होगी फाड़ के जाएगी यह film में तो सबसे best जो release dates होने वाले है वो festival release ही होने वाले है तो इद पे तो possible नहीं है इद 2022 पठान को क्योंकि पहली चीज़ तो यह कि complete ही नहीं हो पाईगी फिल्म तब तक और दूसरी चीज़ यह है कि already clash है इद पे hero panti 2 और runway 34 की दो stars की फिल्म है already clash कर रही है एक you know tiger shop और दूसरी अजय देवगन की उधर कोई chance नहीं बनता है उसके बाद अगर हम आये तो अगला chance हो सकता है अगला date हो सकता है अगला period independence day का हो सकता है उधर भी कोई chance नहीं दिख़रा है मुझे guys क्योंकि already वहाँ पे आमिर मामू की इस साल की most one of the most anticipated film में से एक है पठान और टाइगर 3 के बाद लाल सिंग चड़ा वो already announced 11th of August को तो दोनों फिल्मों का नुक्सान कड़ा कि जाएगी क्योंकि दोनों फिल्में काफी बड़े budget पे और दोनों फिल्मों की hype बहुत अलग level पे तो यह तो possible नहीं है बट इसके बाद क्या आएगा इसके बाद जो है दसेरा आता है और दिवाली आता है तो पहले दसेरा पे अगर 7th of October को Friday है तो अगर आप सोचोगे कि 30 September को अगर विक्रम वेदा आ रही तो एक हफते के बाद यानि कि 7th of October को पठान रिलीज हो सकती है अब देखो पठान रिलीज अगर हो जाती 7th of October को एक वीक का जो है रन मिलेगा फ्री रन विक्रम वेदा को उसके पठान आती तो कोई चांस नहीं बनता है कोई कोई मतलब नहीं बनता है पठान को 7th of October को रिलीज होने का क्योंकि 5th of October को ओर दसहरा हो जाएगी complete तो holidays ऐसे भी खतम है उसके बाद कोई पॉइंट नहीं बनता है रिलीज होने का बट अगर विक्रम वेदा प्री पॉन्ड हो जाती है पुस्पॉ 2000 से तो कोई clash नहीं करना चाहेगा बाई ऐसी फिल्म पिछले 8-10 साल पता नहीं कबसे बन बनते जारी खतम ही नहीं तो उससे तो क्लैश करने कोई पॉइंट ही नहीं तो विक्रम वेदा पीछे जाएगा ही नहीं तो दूसरा option है कि यह विक्रम वेदा से direct clash कर देने का पठा 2016 में यस जब रईस और नहीं 2016 नहीं था ना 2017 में जब रईस और काबिल clash होई थी अच्छा कुछ नहीं था यार वो शारुक भाई के लिए तो मुझे नहीं लगता है कि clash होगा बट अगला जो एक potential release date है वो सकता है जो सबसे best release period हो सकता है पठान के लिए वो है दिवाली 2022 द अक्षय कुमार की राम सेतु अल्रेडी वहां पर है अब देखो अब राम सेतु का क्या है ना कि वो 24th of October यानि जिस दिन दिवाली उसी दिन यह फिल्म release होने के लिए रेडी है अब देखो राम सेतु मुझे नहीं लगता है कि postpone करेगे अक्षय कुमार लास ओप्शन है कि भाई clash करो जो फिल्म बहतर होगी वो फिल्म आगी जाएगी और मुझे जादा उम्मीदे है कि शारुक भाई के फिल्म पठान जिसमें सल्मान भाई का भी cameo और ये spy universe के फिल्म है जिसका hype किसी से छिपा हुआ नहीं है आप जानते हो clash के बावजूद ये फिल्म तहल का तो भाई उसके लिए पठान को दिवाली पे ही आना पड़ेगा जो सबसे best release date है clash कर दो यार कोई फर्क नहीं पड़ता है देखो अपने इंडिया में screens जो है वो कम नहीं है अराम से फिल्म चलेगी बढ़िया चलेगी इससे पहले भी बहुत बार हुआ है तो ये हो सकता है पठान किसी भी तरीके से दिवाली पे release हो जाती है तो guys Tiger 3 के लिए रास्ते ऐसे खुल जाएंगे release होने के लिए December या January 1st week में यानि कि last December और January 1st week में क्योंकि देखो फिल्में बहुत जादा है उधर देखो उधर पुश्पा 2 है जो कि शायद से पुस्पॉंड हो चुकी ह अधर Avatar 2 है जो कि 16-17 December को release होने वाली है तो यह दोनों फिल्में है उधर Aquaman 2 है जिससे जादा कुछ खतरा मुझे दिखाई दे नहीं डाय है उधर गनपत है जो कि अगर टाइगर 3 के announcement उधर हो जाती है अगर दिवाली पे release होती है पठान तो easily Tiger 3 December में आ सकती है और वो सबसे best period होगा क्योंकि देखो आधी पुरुष जो प्रभास की आने वाली फिल्म है वो अलरड़ी आज 12 और 13th of January को announce हो चुकी है तो अगर किसी भी तरीके से गनपत पुस्पोंड हो जाती है और अगर नहीं भी हो जाती है कोई फरत नहीं पड़ता है जब Tiger 3 आएगा तो सब भा समय और किसी फिल्मों से जादा मुझे मतलब है नहीं और कोई पुषपा पुषपा सारी चली जाएगी कोई दिक्कत में है मेरे ख्याल से जितना मैंने सुना है बट देखो अगर Tiger 3 किसी भी हाल में December 23rd को आती है गनपत से clash भी हो जा हलाकि clash नहीं होगी वो भागी गनपत थोड़े दिन तक रहेगी थोड़ा publicity के लिए बट उसके बाद भागी गी लेकिन उसके बाद guys सोचो तीन हफ्तों का free run मिल जाएगा easily Tiger 3 को और तीन हफ्तों का free run Tiger 3 को मिलता है ना तो वो काहां फेकी गी ना box office records को इसका अंदाजा भी लगाना मुश्किल है अभी यार जिन्दाय के footfalls 3 करोड से जादा थे war के footfalls 3 करोड से कम थे फिर भी उसने 2019 में 320 करोड के असपस कमाया 340 करोड कमा लिया था Tiger जिन्दाय ने अब अगर सोचो ticket prices war के इतना होती Tiger 3 की उस समय आज से 5 साल पहले तो easy 400 करोड प्रॉस हो जाती यार वो फिल्म तो अभी सोचो यार सारे के सारे involved हैं इतनी जादा हाई प्यार शारुक भाई भी होने वाले हैं पठान के बाद release होगी Cliff Anger पे पठान खतम होगी Tiger 3 वहां से start होगी आप सोच भी नहीं सकते होगा इसकी किस level पे जाएगी Tiger 3 मेरे हिसाब से December या फिर January का first week जो है वो काफी अच्छा period होगा चलो अगर गनपत को आने का मन है तो भाई आप आजाओ 23rd of December को 29th of December को जो है वो अलरडी वो जो है वो Friday है शायद तो उस दिल आएगी अगर Tiger 3 तो फाड़ के जाएगी तो ये तो guaranteed है guys की तहलका मचने वाला है December को उसके लिए पहले पठान को किसी भी हालत में दिवाली पे release होन इंचल नहीं की जरूरत है नहीं पठान का content अच्छा होगा पठान चलीगा आई hope कि राम से तू भी चले बट यार as a भाई fan as a शारुक खान fan मैं चाहता हूं कि पठान भी अच्छा करे Tiger 3 भी अच्छा करे राम से तू भी अच्छा करे बट ये दोनों फिल्मों से ज्याद ज़्यादा ज़रूरी है तो आई hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी मेरे हिसाब से दिवाली बेस्ट रिलीज पीरेड होगी पठान के लिए और देसेंबर या जैनुरी फर्स्ट वीक न्यू यर का टाइम या फिर क्रिस्मस का टाइम ये जो क्रिस्मस और न्यू ये पूरा का पूरा हकता होता है ये तहलका मचा देता है पिछली बार टाइगर जिंदाय का आपने देख लिया है इस बार जब टाइगर थ्री आएगी तो ये भी फाड के जाएगी तो चलो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी आप बतावा आईज आपके हिसाब से ये